नमस्कार आपने लॉग इन किया हुआ है वन इंडिया हिंदी चिन्ने सुबर किंग्स बनाम सन्राइजस हैदरबाद IPL 2018 का मैच नमबर 20 और इस मैच को चिन्ने सुबर किंग्स ने 5 रनों से जीत लिया है जहां आपको बताते हैं कैसा रहा है ये मैच का हाल सन्राइजस हैदरबाद ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी करने का निने लिया और चिन्ने सुबर किंग्स शुरुवात काफी निराशा जनक पुरही बता दें कि शेन वाट्सन और फैब डुपलेसी सस्ते में आउट हो जहां अमबाती राइडो ने 47 गेंदों में बनाए 89 रन तो वहीं सुरेश रेणा ने भी अच्छी बल्ले बाजी करी और वो 43 गेंदों पे 54 रन बना कर रहे नाबाद वहीं महिंद सिंग धोनी ने भी अच्छी बल्ले बाजी करी और उन्होंने 25 रन बनाए 12 गेंदों में अगर बात करें हम सनराइस हैदरबाद की गेंद बाजी की तो भुबनेशर कुमार ने अपने 3 ओवर में 22 रन दिये और उनको एक सफलता मिली तो वहीं बिली स्टैनलेक ने अपने 4 ओवर में दिये 38 रन शाकेविल हसन ने अचार ओवर में 32 रन दिये और सिधार्द कौल ने अपने 4 ओवर में दिये 33 रन राशित खान सबसे जादा expensive गेंद बाज रहे उन्होंने 4 ओवर में दिये 94 रन और उन्होंने एक विकेट भी चटकाया एक ओवर में दिये 8 रन अगर बात करें हम Sunrises हैदरबाद की बल्ले बाजी की तो उनकी शुरुआत भी काफी खराब रही रिकी बोई और मनीश पांडे बिना खाता खोले ही आउट हो गए वहीं दीपकूडा ने भी मातर एक रन ही बनाया लेकिन दूसरे एंड पर कप्तान केन विलिंसन तावर वहीं रिद्धिमान साहा वहीं रिद्धिमान साहा पांच रन बनाकर रहे नौट आउट और राशित खान ने चार गेंदों पे मारे 17 रन लेकिन हैदरबाद की टीम मातर चार रन से ये मैच हार गई 23 रन, करन शर्मा ने अपने तीन ओवर में दिये 30 रन और ड्वेन ब्रावो ने अपने तीन ओवर में दिये 38 रन और उन्होंने एक विकेट भी चटकाया तो चिने सुपर किंक्स ने इस नेल बाइटिंग मैच में सन राइजर सहिदरबाद की टीम को चार रनों से शिकस दे के मैच कर लिया है अपने नाम इस वीडियो में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए लॉग आउन करें और इस वीडियो को शेर और लाइक करना ना भूलें साथ ही साथ वन इंडिया हिंदी चैनल को भी सब्सक्राइब करें